जितने भी लोगों का प्रॉपर्टी से संबंधित सवाल आया है सबको जवाब मिलेगा, बेहतर सॉल्यूशन मिलेगा। अभी मेरे भाई अभिषेक जी पूछ रहे हैं बिहार का जमीन का खतियान, और इन्होंने लिखा है कि न्यू जमाबंदी कैसे मिलेगा। देखें अभिषेक जी, जो है अगर जो सर्वे के बाद जो सर्वे होगा, जो सर्वे हो जाएगा, सर्वे होने के बाद नया खतियान आएगा। नया खतियान जो है वो ऑनलाइन रहेगा, लेकिन आपको जो है आप ऑफलाइन भी उसको ले सकते हैं। उसके बाद जो है जो भी मिलना होगा उसके बाद मिलेगा। अगला जो सवाल है कि सुमन कुमार जी पूछ रहे हैं कि जमीन दादी के नाम से केवाला किया है लेकिन दादी मर गई है तो मोटेशन कैसे होगा। देखिए दादी मर गई है और दादी मर गई है तो आप केवाला को तो ऑनलाइन कर दीजिए, ठीक है, ऑनलाइन कर दीजिए, ठीक है। 35 साल हो गया या 40 साल हो गया, दिक्कत नहीं है, ऑनलाइन कीजिए। आपको एक पेज मिलेगा, पेज मिलने के बाद जो है ना, अब दादी तो मर गई, अब उससे नीचे जो दादी हैं, ठीक है, तो दादी का जो लड़का होगा, एक लड़का हो, दो लड़का हो या तीन लड़का हो, जो लड़का हो, तो वो आपको दिखाना होगा, ठीक है, वंशावली बना के। अब उसके नाम से फिर जो है म्यूटेशन हो जाएगा, लेकिन पहले आपको ऑनलाइन करना पड़ेगा, ठीक है। ऑनलाइन करने के अगर नहीं किए हैं, अगर दादी के नाम से पहले जमाबंदी था, म्यूटेशन पहले था, ठीक है, तब तो और समस्या नहीं है, वो केवाला को ऑनलाइन करने की जरूरत भी नहीं है। जो दादी के नाम से म्यूटेशन है और आप ये जो है वंशावली में दिखा देंगे कि आप इस जो है ये सब इसके वंश हैं, उसके आधार पे आप अपने नाम पे जमाबंदी ले सकते हैं। अगर अकेले हैं तब तो और ज़्यादा समस्या नहीं है। अगला देखेंगे, दीपक कुमार पूछ रहे हैं बांका जिला में सर्वे जो है कब आ रहा है। दीपक भाई, बांका का सर्वे भी पहला चरण में ही है, 20 जिला है उसमें, उसमें बांका भी है, बांका का भी हो रहा है। और 1905 का अगर आप खतियान निकालना चाहते हैं तो आप जो है आपका जो डिस्ट्रिक्ट कार्यालय है वहां से निकाल सकते हैं। बांका 1905 में आप जो है आपका कौन सा डिस्ट्रिक्ट में था, आप जिस जगह पे हैं वो जगह जो 1905 में जो है कौन सा जिला था, तो उसके कार्यालय में जो है आपको वहां से खतियान मिल जाएगा। अगला जो सवाल है ये पूछ रहे हैं कि सर अगर जमीन पर केस चल रहा है तो उसे सर्वे में कैसे जो है बचेगा। देखें जमीन में जो नियम है उस नियम को समझ, तो देखें इस बात को आप पहले समझिए, अगर उस पे केस चल, तो अगर ऐसा है, देखें उस केस में जो सर्वे अधिकारी होता है उसको नहीं पता है कि वो उस पर केस चल रहा है, तो जिसके नाम से पहले है उसी के नाम से जो है वो आगे सर्वे कर दिया जाता है, तो कोई दिक्कत नहीं होता है। जब कोर्ट का फैसला होता है तो सर्वे टूट के फिर जो हो जाता है। लेकिन अगर आपके पास कोई पुख्ता प्रूफ है और उस प्रूफ को लेके सर्वे अधिकारी के पास जाते हैं तो अगर वो लगता है कि सही में ऐसा हुआ है तो उसमें उस समय सुधार भी हो जाता है। तो इसके लिए कहीं कोई दिक्कत नहीं है। और जब वो आ, क्या कहते हैं कोर्ट का फैसला होता है तो वो सर्वे जो है टूट भी जाता है। अगला सवाल देखते हैं। अगला सवाल जो है वो दिलीप गुप्ता जी का है। नमस्कार सर, मेरे पापा के नाम से जमीन है, मैं जो है अकेले भाई हूँ, मेरे नाम से कैसे रसीद कटेगा? देखिए अगर पापा जो है पापा आपको सपोर्ट कर देंगे तो जो है आप कोई कट जाएगा, इजीली कट जाएगा, ठीक है। आप जो है जमाबंदी जो है अपने नाम पे करवा सकते हैं, अगर उनको जो है पापा सपोर्ट कर देंगे तो ठीक है, कोई दिक्कत नहीं होगा। आ, अगर प्रेजेंट है पिताजी तो नहीं है तो फिर उनका जो है आ, आपने ऐसा कोई मेंशन नहीं किया है तो पापा के नाम से है जमीन, तो पापा क्या कहते हैं के नाम से जमीन है तो आप जो है पापा के सपोर्ट से वो करवा सकते हैं। राकेश कुमार जी पूछ रहे हैं कि मेरे दादाजी के नाम से जमीन है, इसका दो बेटा है और अगर दो बेटी है, लेकिन इस जमीन का जो है आधा भाग मेरे चाचा ने जो है बिना नया जमाबंदी किए लगान रसीद का कटा रहा है। अब मेरे पिताजी जो है वो कर्मचारी को कहते हैं तो जो मेरे जो भाई है किस आधार पे अलग जो है वो लगान रसीद कटा रहा है तो उसे वापस लाया जाए तो जो है वो कर्मचारी कहता है कि जो शेष भाग में जो है वो चार भाग लगा है। तो निदान देखें, निदान जो है ना आपका शेष भाग में देखें, निदान ये है कि सबसे पहले अगर ऐसा है गड़बड़ी है, ठीक है, तो आप इसके लिए जो है सीओ के पास पहले आवेदन करें। जमाबंदी करने का जो पावर होता है वो इसके पास होता है, ठीक है। लेकिन अगर वो वो भी तो उसको भी बोलेगा कि आप पार्टी को सपोर्ट की लाइए, है ना, सारा पार्टी तो रेडी है नहीं जो कर देगा। अगर वो नहीं करेगा तब आप जो है आप जो है ना आप डीसीएलआर के पास आवेदन करेंगे और वहाँ से जो है सबको नोटिस जाएगा कि भाई ऐसा आपने किया है, किस आधार पे किया, कौन आपको सपोर्ट किया। ज़्यादा समय नहीं लगेगा, मैक्सिमम छः मंथ, और वो आपका जो है काम सॉर्ट आउट हो जाएगा सब कुछ।
अगला जो सवाल है कि हमारी ज़मीन दादा के नाम से है, फादर का डेथ हो चुका है, दो भाई बहन जो है मोटेशन नहीं करना चाहता, दो भाई बहन है, बहन मोटेशन नहीं करना चाहती, तीस ईयर से मोटेशन नहीं हुआ है, क्या हम अकेले अपने हिस्सा का मोटेशन करा सकते हैं? स्टाम्प पेपर पे बंटवारा चार्ट भी रेडी है, तो रेडी है अगर तो सबका साइन हो गया क्या? अगर साइन हो गया, ठीक है, तो अगर जो है स्टाम्प है वो, ठीक है, वो चार्ट अगर आपका रेडी हो गया है तो दिक्कत नहीं है, आप तो करवा सकते हैं। सबका अगर साइन है तो आप अपना जो हिस्सा है उस चार्ट में उसको करवा सकते हैं, बाकी नहीं करवा रहा है कोई दिक्कत नहीं है, लेकिन आपका उस पर अगर सबका सपोर्ट हो गया तो आप सीओ से मिल के करवा सकते हैं। तो एक बार सीओ से मिलें, सीओ के पास आवेदन दें, ठीक है, और आपका जो ये चार्ट है उसका फोटोकॉपी लगा के दें, हो सकता है आपको ओरिजिनल भी मांगे, तो उतना करने के बाद आपका जो है चांसेस है अगर हो जाएगा। अगर वो लोग आपको साइन नहीं कर किए होंगे चार्ट पे, कोई कुछ भी मेंशन नहीं होगा तो दिक्कत है। अगला सवाल जो है वो संजीव कुमार पूछ रहे हैं, अगर छोटा भाई के नाम पे जमीन है तो क्या बड़े भाई का हिस्सा होगा? देखिए, छोटा भाई के नाम पे अगर जमीन है तो बड़ा भाई का हिस्सा नहीं होगा। अगर छोटा भाई का वो जमीन रजिस्ट्री है, खरीदा हुआ है, तब तो हंड्रेड परसेंट नहीं होगा, ठीक है। तो उसका खरीदा हुआ है वो आप कैसे भी लड़ेंगे, क्या आपके पास पुख्ता प्रूफ है? अगर वैसा कुछ बहुत बेहद प्रूफ है तो कोर्ट से अपना लिया जा सकता है, लेकिन फिर भी जो है आप समझ लीजिए कि चांसेस कम है, दस प्रतिशत चांस अगर सब कुछ आपके फेवर में रहा तो। लेकिन अगर वो जमीन पुश्तैनी है और किसी आधार पे छोटा भाई के नाम पे हो गया है तो आप जो है हंड्रेड परसेंट ले सकते हैं, ठीक है, कोई ऐसा नहीं है हंड्रेड परसेंट। अगर वो आपका जमीन जो है पिताजी से चल के आया हुआ है या दादाजी से चल के आया हुआ है। अगला जो सवाल है, अगला जो क्वेश्चन है ये आ, कर नमस्कार सर, मेरे पापा के नाम से रसीद है और मेरे पापा का डेथ हो गया है, कुछ जमीन मेरे चाचा जो है जोत रहे हैं, कब्जा कर लिए हैं, हम क्या करें? कोई दिक्कत नहीं है, पापा के नाम से है, ठीक है, पापा के नाम से रसीद है, तो जो रसीद है और कुछ ज़मीन जो है मेरे चाचा जोत रहे हैं, तो कब्जा के लिए जो है आप सीओ के पास आवेदन कीजिए पहले, ठीक है, सीओ वेरीफाई करके जो है, जिसे यहाँ पे वो भूमि का सारा विभाग जो है वो कब्जा का, का बात है, तो आप दे सकते हैं। तो आप वो सीओ और जो थाना प्रभारी है दोनों के पास आवेदन करना चाहिए, ठीक है। और नहीं अगर उससे होता है वो चीज़, तब आप जाके डीसीएलआर कोर्ट में केस कर दीजिए, ठीक है, डीसीएलआर कोर्ट में जो है वहाँ पे केस कर सकते हैं, फिर नोटिस चला जाएगा भाई आप उसका ज़मीन है, उसका रसीद कट रहा तो आप क्यों जोत रहे हैं।
अगला जो सवाल है वो यहाँ पे कर बिहार जो है सरकारी जमीन जो है रजिस्ट्री कराने के लिए जो क्या खर्चा आएगा। देखिए सरकारी जमीन है, ठीक है, खर्चा का तो ये है आपको रजिस्ट्री कराना तो पहले तो सर गवर्नमेंट का अगर जमीन है और किस टाइप का जमीन है, ठीक है, खर्चा तो सबका अपना जो है वो सबका एरिया वाइज अपना अपना है, ठीक है, जमीन पे भी डिपेंड करता है कि किस टाइप का जमीन है। तो लेकिन सरकारी जमीन का जो है बंदोबस्ती किया जाता है सीओ के द्वारा, आपको फेवर में दे दिया जाएगा, आप उसका रजिस्ट्री नहीं कर सकते हैं। तो किस टाइप का गवर्नमेंट का जमीन है वो आप बेहतर मेंशन करेंगे तो हम आपको बता पाएंगे। लेकिन कोई भी सरकारी गैर मजरुआ है तो उसको सीओ के द्वारा आप बंदोबस्त करा सकते हैं, ठीक है। अगर आप लोगों का भी कोई सवाल है जमीन से संबंधित तो आप कमेंट करके पूछ सकते हैं। अगर वीडियो अच्छा लगा तो वीडियो को लाइक जरूर कर दीजिएगा और अगर चैनल को पहली बार देख रहे हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन जरूर दबा लीजिए।